Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ, साइकोथेरेपिस्ट हूँ और Kelkar Tulankar psychiatry nursing home, Ghodbunder, Thane, Mumbai, Maharashtra में एज अ साइकेट्रिस्ट कई सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज का टॉपिक है बच्चों में बढ़ता हुआ एडिक्शन, ड्रग एडिक्शन। मेरे पास काफ़ी ऐसे पेरेंट्स आ रहे हैं कंसल्टेशन के लिए कि आ, हमारे हमें शक है कि हमारा बच्चा या बेटी ड्रग एडिक्ट हो चुके हैं या नशा कर रहे हैं, लेकिन हम उनसे खुल के बात नहीं कर पा रहे हैं, तो हमने क्या करना चाहिए। इसके लिए काफ़ी सलाह लेने के लिए लोग आ रहे हैं और अभी बढ़ती हुई नशा और बच्चों में आने वाला परिवर्तन, सोशल मीडिया, इसकी वजह से काफ़ी पेरेंट्स इस प्रॉब्लम से परेशान हैं। मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगी जिससे शायद आपको उस इंफॉर्मेशन मिल सके और आप जानने की कोशिश कर सको कि आपका बेटा नशा, बेटा या बेटी नशा कर रहे हैं। तो फर्स्ट उसमें पॉइंट है कि आपको ये देखना चाहिए कि आपका बच्चा ये उसके स्वभाव में परिवर्तन आ रहा है क्या। काफ़ी बच्चे ऐसे हैं कि नशा करने की वजह से उनके स्वभाव में परिवर्तन आने लगता है, वो चिड़चिड़े हो जाते हैं। जो एकदम शांत लड़का है या लड़की है, जो सुनने वाला आज्ञाकारी लड़का है, एकदम से चिड़चिड़ा हो गया, बहस करने लग गया, आर्ग्यूमेंट्स, गुस्सा करने लग गया, घर में चीज़ें फोड़ने लग गया, यानी कुछ तो भी प्रॉब्लम है। दूसरा यानी कि उसके टाइम टेबल में फ़र्क आ रहा है क्या, यानी जो रेगुलर लड़की या लड़का जा रहे हैं स्कूल में, वो टाइम चेंज हो रहे हैं, या फिर देर से स्कूल जा रहे हैं, देर से ट्यूशन जा रहे हैं, देर देर तक घर नहीं आ रहे हैं, खाने का टाइम चेंज हो गया है, नहाने का टाइम चेंज हो गया है, नाश्ता नहीं कर पा रहे हैं टाइम पे, तो ये टाइम टेबल चेंज हो रहा है क्या। तीसरा पॉइंट है कि उनका खाना वो स्किप कर रहे हैं क्या, उनका खाना कम हो गया है क्या, या फिर वो बहाने दे रहे हैं कि नहीं मैं खा के आया हूँ, मुझे खाने की ज़रूरत नहीं है, या फिर मेरा पेट भरा हुआ है, सुबह बहुत खा लिया था और इसलिए वो खाना स्किप कर रहे हैं, या आ, उनका वज़न घट रहा है, ये हमने देखना चाहिए। फोर्थ पॉइंट है कि वो घर से बाहर ज़्यादा रह रहे हैं क्या, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बाहर स्पेंड करने की कोशिश करते हैं ताकि वो पेरेंट्स को अवॉइड कर सके, फादर को अवॉइड कर सके घर में, और वो लेट फिर देर रात आते हैं, जब सब शांत हो जाए, जब सब सो जाए, चुपचाप आके अपने रूम में चले जाते हैं। तो ये देखना चाहिए कि वो ज़्यादा फैमिली को टाइम नहीं देते हुए बाहर टाइम स्पेंड कर रहे हैं क्या। Social function, social gatherings, get together avoid करना, यानी वो सीधे बोल देते कि नहीं मेरा क्या काम है, मुझे वहाँ कोई जाने की ज़रूरत नहीं है।
लेट नाइट घर पे आना और रात को देर देर तक वीडियो या मोबाइल्स पे खेलना, इंटरनेट चैटिंग करना, नींद नहीं आना, उन्हें अगर पूछे तो बोलते हैं नहीं मुझे नींद नहीं आ रही है, लेट सुबह उठते हैं, सुबह लेट उठते हैं, फिर लेट स्कूल जाते हैं या कॉलेज जाते हैं। तो ये जो है इसके साथ साथ झूठ बोलना, काफ़ी लोग झूठ बोलने लगते हैं, घर में चोरी करने लगते हैं। ऐसा पेरेंट्स को देखने में आता है या घर में जो बड़े हैं कि उनके वैलेट से पैसे गायब हो गए या घर में मोबाइल था गायब हो गया, चोरी हो गया सडनली, या फिर घर की चीज़ें गायब होने लगती है, वो झूठ बोलने लगते हैं, मैनिपुलेट करने लगते हैं कुछ तो। और ये सब करते करते वो फिर अवॉइडेंस में लग जाते हैं। यानी अगर घर में सब एक साथ खाना खा रहे हैं तो वो नहीं आएंगे वो टाइम पे, वो बोलेंगे कि नहीं अभी मुझे खाना नहीं खाना है, मैं बाद में देखूंगा। अपने रूम में अकेले बैठे रहना, अकेले ही काम करना, जब सबका खाना हो जाए तब बाहर आके खाना खाना, ज़्यादा बातचीत घर में ना करना, इंटरेक्ट ही नहीं करना ज़्यादा। तो ये सब जो लक्षण है, सबसे पहले मैंने जैसे बताया कि स्वभाव में परिवर्तन, दूसरा बताया कि टाइम टेबल चेंज होना, तीसरा यानी वज़न कम होना, खाने का खाने की इच्छा ना होना, चौथा है कि नींद कम हो जाना, चोरी करना या घर में लेट आना, अवॉइड करना घर वालों को, फंक्शंस। तो ऐसी जो चीज़ें हैं इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसी के साथ साथ एक मुख्य चीज़ ऐसी है कि बच्चे बोलते हैं कि हमको स्पेस चाहिए, हमको पर्सनल लाइफ के लिए हमको अलग रूम चाहिए। तो पर्सनल लाइफ, अलग रूम वगैरह सब ठीक है, लेकिन फिर भी पेरेंट्स ने ये उनके रूम्स में जाके देखना चाहिए कि वो एक्चुअली क्या करते हैं पूरा टाइम। उनके रूम्स को चेक करना चाहिए कि आ, कहीं कुछ उनके कुछ मिल रहा है क्या, कोई ड्रग्स वगैरह उन्होंने छुपा के रखे हैं क्या। पर्सनल स्पेस होनी चाहिए, लेकिन इस हद तक नहीं कि वो अंदर हमको आने ही ना दे और कुछ चेक ना करने दे। तो उनके एब्सेंस में हमने चेक करना चाहिए, उनके बैग्स भी हमने चेक करना चाहिए। काफ़ी पेरेंट्स को बैग्स में कुछ चीज़ें मिलती है, जैसे कि वीड है या एमडी है, तो वो उनके बैग्स में काफ़ी बार पेरेंट्स पकड़ लेते हैं। तो ये भी हमने ध्यान रखना चाहिए। और अगर समझो जैसे मैंने बताया, और अगर पेरेंट्स को ऐसा लगा कि नहीं ये सब चीज़ें या इसमें से कुछ चीज़ें मुझे ऐसा लग रहा है कि बच्चों में मुझे दिखाई दे रही है और मुझे शक हो रहा है कि ये नशा कर रहा है, तो उसके बाद आमने सामने बच्चों से बात करनी चाहिए। पेरेंट्स डरते हैं कि कहीं बच्चा मुझे गलत ना समझ ले, या फिर अगर नहीं कर रहा हो और मैंने शक किया तो शायद वो शुरू कर दे।
नशा करना, तो ऐसा कुछ नहीं है। पे-, पेरेंट्स ने पहले शांति से बैठकर बच्चों से क्लियर बात करना चाहिए, वन टू वन, न छुपाते हुए कि ये उनके लिए है, उनके भविष्य के लिए है, उनकी, उनके शरीर के लिए है, ये ना कि उनके पेरेंट्स के लिए है। अगर उनका शरीर खराब होगा तो उन्हें ही तकलीफ फ्यूचर में होगी, ये उनको बताना ज़रूरी है। बच्चे डरते हैं कि कहीं पेरेंट्स को पता चल गया तो वो पनिश ना करे, गुस्सा ना करे, मारे ना, इसलिए उन्हें ये दिलासा दिलाए कि वो मारेंगे नहीं, पनिश नहीं करेंगे अगर सच सच, अ, बच्चे, अ, पेरेंट्स को बताएंगे तो, ताकि वो सच में शायद बता दे। और ऐसे भी काफ़ी बच्चे होते हैं कि उन्हें ये पता ही नहीं होता कि वो नशा कर रहे हैं। बच्चों के साथ रह के पीयर प्रेशर जिसको बोलते हैं कि फ्रेंड्स के दबाव में आके या फिर एंजॉयमेंट के नाम के नीचे वो नशा करने लगते हैं और धीरे-धीरे उसके अधीन हो जाते हैं, उन्हें भी पता नहीं रहता और फिर वो छोड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन उनको डर लगा रहता है कि घर में अगर हम बताएंगे तो कैसे होगा, और वो छोड़ने की कोशिश करते हैं तो उनको तकलीफ़ होती है, वो छोड़ नहीं पाते हैं वो चीज़ को। इसलिए उन्हें अगर हम बताएं और अगर वो रेडी है इस चीज़ के लिए तो ज़रूर साइकियाट्रिस्ट से मिले, उनसे सलाह ले, ट्रीटमेंट ले, अगर ज़रूरी है तो एडमिट करके ट्रीटमेंट करे और बच्चों की सहायता करे और ड्रग एडिक्शन के जाल से बच्चों को बचाए। तो ये थी पेरेंट्स के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस जिससे पेरेंट्स जान सके कि बच्चों में नशा, बच्चे नशा कर रहे हैं क्या या उनके इसमें नशा चल रहा है क्या। तो अगर इसके बारे में आपको कुछ जानकारी और चाहिए हो तो हमारे हॉस्पिटल के नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा हॉस्पिटल का नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. आप वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियोस के द्वारा जानकारी पहुंचाने की हमारी सहायता कीजिए। नमस्ते।